हेलो दोस्तों, मैं आशीष रमन स्वागत करता हूं आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, Current affairs की सीरीज़ में आज हम August third week की इंपॉर्टेंट टॉप टेन अफेयर्स को डिटेल में डिस्कस करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट, संयुक्त अरब अमीरात ने हाल ही में इसराइल के साथ शांति समझौता करने वाली पहली गल्फ कंट्री बनी। इस एग्रीमेंट को अब्राहम एकॉर्ड का नाम दिया गया है। यह डील इसराइल को वेस्ट बैंक के एनेक्सेशन यानी राज्य हरण करने से रोकेगी। वेस्ट बैंक इसराइल और जॉर्डन के बीच सैंडविच्ड है। इस समझौते के अंतर्गत इसराइल और यूएई के बीच direct flight, telecommunication, tourism, energy, security और हेल्थ केयर ईटीसी स्टार्ट होगी। आप सोच रहे होंगे कि ये शांति समझौते की ज़रूरत क्यों पड़ी, तो आपको बता दूं कि वेस्ट बैंक को जॉर्डन ने 1967 में कैप्चर कर लिया था, जिसे इसराइल ने दोबारा 1967 में छीन लिया। इस एग्रीमेंट से उस इलाके की जियोपॉलिटिक्स पर गहरा असर पड़ेगा। सारे सुन्नी नेशंस ने इसराइल के साथ एंटी ईरान अलायंस बना लिया है। ईरान के साथ लेबनान, सीरिया और इराक हैं। नेक्स्ट, बीते 16 अगस्त को भारत ने atal Bihari vajpaye जी की पुण्यतिथि की स्मृति में उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की। आज हम उनकी विशेष उपलब्धियों की चर्चा करेंगे। उन्होंने तीन कार्यकालों में प्रधानमंत्री के तौर पर भारत की सेवा की। पहली बार 1996 में केवल 13 दिनों के लिए, दूसरी बार 1998 में 13 महीनों के लिए और आखिरी बार 1999 से 2004 तक फुल टर्म तक। वे 10 बार लोकसभा सदस्य और दो बार राज्यसभा सदस्य चुने गए। इंडिपेंडेंस मूवमेंट में भी उनका काफ़ी योगदान रहा। वे 1944 में आर्य समाज आंदोलन के युवा मोर्चा के सेक्रेटरी भी रह चुके हैं। भारत को न्यूक्लियर पावर बनाने में इनकी मुख्य भूमिका रही है। भारत ने 1998 में पोखरण में पांच न्यूक्लियर टेस्ट किए थे। उन्होंने भारत पाकिस्तान के रिश्ते में भी सुधार लाने का काफ़ी प्रयास किया। भारत ने कारगिल का युद्ध भी इनके कार्यकाल में ही जीता। इस तीन महीने की लंबी युद्ध में हमारे भी 500 सैनिक शहीद हो गए। चलते हैं अगले अगले अफेयर्स पर। भारत ने 16 अगस्त को 30 टन की टेक्निकल इक्विपमेंट्स मॉरिशस को भेजी, जो कि अभी प्रिस्टिन साउथ ईस्ट कोस्ट में ऑयल स्पिल को कंट्रोल करने के लिए लड़ रही है। इस ऑपरेशन का नाम मिशन सागर रखा गया है। भेजे गए इक्विपमेंट्स में river boom, ocean boom, heli skimmers, blowers, oil absorbent, graphene pads शामिल हैं। आपको बता दूं कि बीते 8 अगस्त को आइलैंड ऑफ मॉरिशस ने इन्वायरमेंटल इमरजेंसी घोषित की है। यह इमरजेंसी ऑयल स्पिल की वजह से लगाई गई है। Japanese company Nagasaki shipping limited चार हज़ार टन्स ऑफ फ्यूल को लेकर ब्राज़ील से सिंगापुर जा रही थी। 25 जुलाई को इस शिप ने सी के बेस को टच कर लिया और इसमें क्रैक्स की वजह से ऑयल स्पिल होने लगी, जिससे कि तकरीबन 10 से 30 लाख लोगों की जान खतरे में आ गई है। नेक्स्ट, आपको बता दूं कि Indian railway world's tallest pier bridge का कंस्ट्रक्शन मणिपुर में कर रही है। यह ब्रिज 141 मीटर ऊंची है। इससे पहले यह रिकॉर्ड 139 मीटर ऊंची माला रिजेका ब्रिज के नाम थी। यह मॉन्टेग्रो यूरोप में स्थित है।
यह पायर ब्रिज 111 किलोमीटर लंबी Jiribam Tupul Imphal railway line project का एक भाग है। इस ब्रिज की लंबाई 703 मीटर है। नेक्स्ट, 19 अगस्त को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी सेटअप करने की मंजूरी दी। यह एजेंसी पब्लिक सेक्टर बैंक और गवर्नमेंट जॉब्स के सीईटी यानी कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट करवाएगी। इस सीईटी का स्कोर तीन सालों के लिए वैलिड होगा। इससे क्वालिफाई करने के बाद candidates higher level of examination यानी कि अभी जो tier one, tier two and tier three होते हैं उनके लिए डायरेक्ट अप्लाई कर सकेंगे। इस स्टेप को एक रिवॉल्यूशनरी रिफॉर्म माना जा रहा है क्योंकि यह रिक्रूटमेंट प्रोसेस में तेज़ी व पारदर्शिता लाएगी। इस कदम से उन ढाई करोड़ एप्लीकेंट्स पे असर पड़ेगा जो सभी एग्जाम्स के लिए सेपरेटली फॉर्म भरा करते थे। अभी फ़िलहाल 20 से ज़्यादा रिक्रूटमेंट एजेंसी एग्जाम्स लेने का काम कर रही है, जिनमें I B P S public sector banks के लिए, SSC सेंट्रल स्टाफ्स के लिए और आरआरबी रेलवे रिक्रूटमेंट के लिए काम कर रही है। यूनियन बजट 2020-21 में नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी के लिए 1517 करोड़ रुपए आवंटित किया गया है। आपको बता दो कि मध्य प्रदेश देश की पहली स्टेट है जो सीईटी के स्कोर के आधार पर जॉब देगी। नेक्स्ट, बीते 19 अगस्त को यूनियन कैबिनेट ने तीन हवाई अड्डों जयपुर, तिरुवनंतपुरम और गुवाहाटी के पुनर्विकास को मंजूरी दी। यह प्रोजेक्ट अदानी इंटरप्राइजेस लिमिटेड को दिया गया है। इस वर्क को हैंडल करने के लिए यूनियन गवर्नमेंट 1070 करोड़ प्रोवाइड करेगी। इन तीनों एयरपोर्ट्स को पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत ऑपरेशन मेंटेनेंस के लिए लीज पर दिया जाएगा। हालांकि एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया की जिम्मेदारी एयरपोर्ट्स का अपग्रेड, मेंटेन और सिविल एविएशन को मैनेज करना है। अभी airports authority of India one hundred thirty seven airports को मैनेज कर रही है। इसकी स्थापना airport authority of India act 1994 के तहत की गई है। नेक्स्ट, 20 अगस्त को swacch survekcha 2020 के परिणामों की घोषणा की गई। लगातार चौथी बार इंदौर ने देश की सबसे क्लीन सिटी का खिताब जीता। दूसरे नंबर पर सूरत और तीसरे नंबर पर नवी मुंबई ने अपनी जगह बनाई। इस सर्वे में वाराणसी ने बेस्ट गंगा टाउन का खिताब जीता। यह survey ministry of housing and urban affairs के द्वारा कराई गई है। swacch survekcha देश में पहली बार 2016 में कराई गई थी। नेक्स्ट, 21 अगस्त को म्यांमार गवर्नमेंट और देश के 10 आर्म्ड इथनिक ग्रुप्स ने शांति समझौते के तहत सीज फायर इम्प्लीमेंटेशन के लिए हस्ताक्षर किए। इस समझौते का नाम यूनियन पीस एकॉर्ड रखा गया है। यह पीस प्रोसेस 2011 से स्टार्ट की गई थी और एक लंबे संघर्ष के बाद इसका परिणाम निकला। दोस्तों, म्यांमार एक मल्टी इथनिक यानी कि बहुजातीय देश है जो कि सात मुख्य स्टेट्स और रीजन में बसे हैं। ये इथनिक ग्रुप सेपरेट लैंड की मांग कर रहे थे। इसे फिक्स करने के लिए ही यह एग्रीमेंट साइन की गई है।
नेक्स्ट, 21 अगस्त को पूर्व फाइनेंस सेक्रेटरी राजीव कुमार नए election commissioner नियुक्त किए गए। ये असोल लवासा को रिप्लेस करेंगे, जो अब दूसरी बार एशियन डेवलपमेंट बैंक के वाइस प्रेसिडेंट बनने जा रहे हैं। मिस्टर कुमार को पब्लिक पॉलिसी एंड एडमिनिस्ट्रेशन में 30 सालों का अनुभव है। वे 2019 जुलाई में फाइनेंस सेक्रेटरी चुने गए थे। उन्होंने पीएम मोदी जी के financial inclusion, Mudra loan scheme and Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana में भी कार्य किया है। चलते हैं आज के आखिरी अफेयर पर। 22 अगस्त को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने National sports award 2020 के विजेताओं की घोषणा की। सभी विजेताओं को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के द्वारा 29 अगस्त यानी कि नेशनल स्पोर्ट्स डे को पुरस्कृत किया जाएगा। इन अवार्ड्स में मुख्यतः Rajiv Gandhi Khel Ratna award, Dronacharya award, Arjun award, Dhyanchand award आदि दिए जाते हैं। अगर अवार्ड्स की यहाँ एक्सप्लेन की जाए तो यह वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, इसलिए मैंने इसकी पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है।